हाय दोस्त, मैं Rainkit wizard और Rainkit wizard study hub में आपका स्वागत करता हूं। तो आज महाजनपद काल का अंतिम प्रैक्टिस सेट यानी प्रैक्टिस सेट 3 नंबर है और इसी के साथ हमारा महाजनपद काल का प्रैक्टिस सेट नंबर संपन्न हो जाएगा। ठीक है, तो हम लोगों ने महाजनपद काल के प्रैक्टिस सेट 1 और प्रैक्टिस सेट 2 का संपूर्ण तरह से अध्ययन कर लिया है और प्रैक्टिस सेट 3 का भी आज हम अध्ययन कर लेंगे। तो चलते हैं हम अपने प्रैक्टिस सेट की ओर। पहला क्वेश्चन ये रहा, निम्नलिखित में से कौन सा एक ईसा पूर्व 6वीं सदी में परम में भारत का सर्वाधिक शक्तिशाली नगर राज्य था? यानी यहाँ पे कुछ फॉल्ट है इस क्वेश्चन में, मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम है क्वेश्चन में। जैसे देखा जाए तो यहाँ पे ये वाला, यहाँ से कुछ लाइनें इसका थोड़ा प्रॉब्लम है इस लाइन में, मिस्टेक है, तो आप यहाँ से नहीं, इसमें निम्नलिखित में से कौन सा एक ईसा पूर्व छठी सदी में शक्तिशाली राज्य भारत का था, ये होना चाहिए, लेकिन परम में भारत का सर्वाधिक की गई ये सब आ गया है, तो ये सब गलत है। ठीक है, तो ये हमारा यहाँ पे एरर है क्वेश्चन का। ठीक है, तो इसका सही यहाँ से यहाँ तक होगा। शक्तिशाली राज्य भारत का कौन सा था छठी शताब्दी में, तो वो मगध था। व्याख्या पढ़ेंगे। मगध प्राचीन भारत के 16 महाजनपदों में से एक था। आधुनिक पटना तथा गया जिला इसमें सम्मिलित थे। इसकी राजधानी गिरिव्रज यानी वर्तमान का राजगृह पाटलिपुत्रा थी। भगवान बुद्ध के पूर्व यानी बृहद्रथ तथा राजसंघ यहाँ से प्रतिष्ठित राजा थे, सॉरी यहाँ के प्रतिष्ठित राजा थे तथा अभी इसके नाम से बिहार में एक प्रमंडल यानी उस प्रमंडल का नाम मगध प्रमंडल है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन से भारत पर ईरानी आक्रमण के प्रभाव के रूप में माना जाता है? तो पहले हम ये चीज़ को जानेंगे कि भारत में आक्रमण को के रूप में कौन कौन ईरानी, मतलब जो भारत में आक्रमण किए थे ईरानी, तो वो आक्रमण के प्रभाव के रूप में क्या क्या जाना जाता है, तो हम पढ़ेंगे। खरोष्टी लिपि का प्रचार हुआ था, ये बिल्कुल सही है कि जब ईरानियों ने आक्रमण किया था तो खरोष्टी लिपि का प्रचार प्रसार हुआ था, ये भी बिल्कुल सही है। निम्नलिखित उत्कीर्ण करने की कला का प्रचार हुआ था, बिल्कुल सही है, ये भी हमारा सही है। ईरानियों की छत्र प्रणाली का प्रचार हुआ था, ये भी बिल्कुल सही है। और घंटा आकार के गुंबज की कला प्रचार हुआ था, ये भी सही है। और स्त्री अंगरक्षक की नियुक्ति की गई थी, ये भी सही है। यानी हमारे सारे ऑप्शन सही हैं, यानी 1 2 3 4 5 सभी के सभी सही हैं, यानी ऑप्शन नंबर हमारा 4 होगा। और देख लेते हैं इसका व्याख्या। भारत पर ईरानियों का आक्रमण के प्रभाव क्या थे? तो खरोष्ठी लिपि ये अभी हमने पढ़ा है। उसके बाद अभिलेख उत्कीर्ण करने की कला की प्रचार और ईरानियों की छत्रपति प्रणाली का प्रचार भी हुआ था और तथा घंटा आकार के गुंबज की कला का प्रचार हुआ और स्त्रियों के अंगरक्षक के यानी स्त्रियों के रक्षकों की नियुक्ति भी की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक सिकंदर के आक्रमण का प्रभाव नहीं था? तो हम इसमें पढ़ेंगे कि सिकंदर के आक्रमण के प्रभाव क्या था, ठीक है। उसके बाद जो नहीं होगा उस वही हमारा आंसर हो जाएगा। तो हम पढ़ेंगे सिकंदर के इसमें आक्रमण का प्रभाव क्या था, तो इसमें नहीं था को हमको चूज करना है। तो सिकंदर के आक्रमण के प्रभाव, इस आक्रमण में भारत और यूनानियों के बीच अप्रत्यक्ष संपर्क स्थापित करवाए, बिल्कुल सही है। सिकंदर के जब आक्रमण हुआ था तो भारत और यूनानियों के बीच में अप्रत्यक्ष संपर्क स्थापित किया गया था। उसके बाद ऑप्शन नंबर 2 में दिया गया है, इस आक्रमण में पश्चिमोत्तर भारत में यूनानियों की स्थापना मार्ग प्रशस्त किया गया था, तो बिल्कुल सही, ये भी सही ऑप्शन है। सिकंदर अनेक उपनिवेशों की स्थापना के लिए उत्तरदायी था, बिल्कुल सही है। और चौथा ऑप्शन पढ़ लेते हैं, उसने भारत को यूनानियों की रियासत बनाया, नहीं, बिल्कुल गलत बात है, उन्होंने भारत का यूनानियों को रियासत नहीं बनाया था। ऑप्शन नंबर हमारा 4 सही होगा। वे क्या पढ़ लेते हैं, झेलम नदी के किनारे सिकंदर को पंजाब के राजा पोरस का सामना करना पड़ा तथा सिकंदर ने पोरस की पराजित कर दिया। सिकंदर ने पोरस को पराजित कर दिया, मगर उसके उत्साह तथा प्रभावित होकर उससे किससे, पोरस से प्रभावित होकर, यानी पोरस से प्रभावित होकर सिकंदर ने उसका राज वापस कर दिया तथा पोरस सिकंदर का सहयोगी भी बन गया, ठीक है। उसके बाद क्या दिया हुआ है, सिकंदर की सेना ने व्यास यानी इसका विपाशा नाम था, व्यास नदी, पूर्व इसका नाम यानी पहले का नाम विपाशा था, अभी व्यास है, यानी व्यास नदी के से आगे बढ़ने से इनकार कर दिया तथा भारत में लगभग 19 महीने यानी 319 महीने और ये 326 ईस्वी पूर्व से लेकर 325 ईस्वी पूर्व तक रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं, निम्नलिखित में से किस राज्य में गणतांत्रिक शासन व्यवस्था नहीं थी? तो किस राज्य में गणतांत्रिक शासन व्यवस्था थी उसको पहले पढ़ लेते हैं, ठीक है। तो गणतांत्रिक व्यवस्था हमारा कपिल वस्तु के शाक्य में बिल्कुल था, यहाँ पे गणतांत्रिक व्यवस्था था। और कुशीनगर के मल्लव में भी था गणतांत्रिक व्यवस्था, और वैशाली के छिलवी में भी आपका गणतांत्रिक व्यवस्था था। तो ये गणतांत्रिक व्यवस्था कहाँ नहीं था? तो वो मगध में नहीं था। व्याख्या पढ़ेंगे, मगध जो था, मगध साम्राज्य के गणतांत्रिक शासन व्यवस्था नहीं थी तथा मगध प्राचीन भारत के 16 महाजनपदों में से एक था। आधुनिक पटना तथा गया जिले में सम्मिलित थे।
सम्मिलित हैं। यहाँ पे लिखावट में कुछ एरर मिलेंगे, उसको मैं सुधार के रीडिंग दूंगा, ठीक है। तो उसको आप लेकर मत बोलना कि कुछ लिखा कुछ और है और सर कुछ पढ़ रहे हैं और कुछ और, ठीक है। तो उस चीज़ को मैं सुधार कर पढ़ूंगा क्योंकि कुछ एरर इसमें दिए हुए हैं, ठीक है। इसकी राजधानी गिरिव्रज यानी पाटलिपुत्र थी तथा मगध काल से ही राजनीतिक उत्थान पतन के एवं सामाजिक धार्मिक राजगृह का केंद्र बिंदु रहा है। मगध बुद्ध के समकालीन तथा शक्तिशाली एवं संगठित राजतंत्र था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। निम्नलिखित में से किसे, ठीक ना, सेनिया यानी सेनिया हम उसे कहते हैं जो नियमित और अस्थायी सेनाओं रखने वाला जो शासक होता है उसे सेनिया कहा जाता था। तो निम्नलिखित में से किसे सेनिया कहा जाता था? तो वो हमारे थे बिंबिसार। वे क्या पढ़ेंगे? जैन इतिहास में बिंबिसार को सेनिया तथा श्रेणिका के नाम से भी जाना जाता था, जो मगध का राजा था और हर एक वंश का भी था। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किसे उग्रसेन यानी भयानक सेना का स्वामी कहा जाता है? तो ठीक ना, महापद्मनंद को हम लोग उग्रसेन यानी भयानक सेना के स्वामी भी कहते हैं। व्याख्या पढ़ेंगे। महाजनपद के मगध साम्राज्य को सर्वाधिक विस्तार दिया, ठीक है। महाजनपद ने मगध साम्राज्य को सर्वाधिक विस्तार दिया और सर्वाधिक सर्व क्षत्रातक एवं इकराट की उपाधि धारण कर ली। उसके बाद महापद्मनंद को उग्रसेन तथा भयानक सेनाओं का स्वामी भी कहा जाने लगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ेंगे। डेरियस यानी दराय बाहु प्रथम ने 516 ईसा पूर्व में सिंधु के तटवर्ती भूभागों को जीतकर उसने ईरान का विश्वा क्षत्रपी यानी प्रांत बनाया। उसे कितने राजस्व प्राप्त होता था? तो उससे 360 टैलेंट उसका राजस्व प्राप्त होता था। व्याख्या पढ़ेंगे हम। ईरानी के हखमीनी वंश के शासक डेरियस यानी दराय बाहु प्रथम ने भारत भूभाग को जीतने के बाद उसने फारस साम्राज्य का विश्वा प्रांत यानी क्षत्रपी बनाया तथा यह साम्राज्य का सबसे अधिक आबादी वाला और उपज की हिस्सा था तथा इस क्षेत्र में 360 टैलेंट यानी मुद्रा तथा भार का एक प्राचीन माप था। सोना राजस्व के रूप में आता था तथा जी फारस के सभी एशियाई प्रांतों में से मिलने वाले कुल राजस्व का 1/3 था। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ेंगे। निम्नलिखित में से कौन सिकंदर के साथ भारत आने वाला इतिहासकार नहीं था? तो आने वाले इतिहासकार रियाकस थे, सिकंदर के साथ आए थे।
एनासिक्रिटस थे, ये भी थे, तथा एरिस्टोबुलस ये भी थे। लेकिन हेरोडोटस, ये हमारा फादर्स ऑफ हेरोडोटस को हम, ठीक ना, फादर्स ऑफ हिस्ट्री के नाम से जानते हैं, तो ये नहीं थे। व्याख्या पढ़ेंगे। सिकंदर के साथ निर्यागस, ठीक ना, अनेसिक्रिटस तथा अरिस्टोबुलस भारत आए थे तथा हेरोडोटस को इतिहास का पिता भी कहा जाता है तथा हिस्टोरिका नामक पुस्तक जिसमें भारत और फारस के संबंध का वर्णन किया है वह हेरोडोटस द्वारा रचा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ेंगे। महाजनपद काल में श्रेणियों के संचालन को कहा जाता था तो श्रेष्ठिन कहा जाता था। श्रेष्ठिन यानी श्रेणियों के संचालन को श्रेष्ठिन कहा जाता था। व्याख्या पढ़ेंगे। महाजनपद काल में श्रेणियों के संचालन को श्रेष्ठिन कहा जाता था तथा गृहपति धनी किसान को कहा जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ेंगे। गृहपति का अर्थ क्या है? यानी गृहपति का अर्थ धनी किसान होता है। अभी हमने पिछले क्वेश्चन में पढ़ा है, ठीक है, गृहपति का अर्थ धनी किसान होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। यानी इसमें हमारा सूची 1 और सूची 2 दिए हैं। सूची 1, सूची 2। सूची 1 में आपको कुछ मतलब स्थान दिए हैं, उनके अधिकारी, उनके पालनकर्ता दिए गए हैं। तो सूची 2 में, ठीक ना, उस स्थान के पालनकर्ता दिए गए हैं। तो पढ़ेंगे, यानी अष्टकुलक और महापात, ठीक ना, महामात्रा, बलि साधक और तथा शैलसिक तथा सुलाध्यक्ष ये हैं। ये कौन कौन थे, किससे रिलेटेड हैं, अब हम बता रहे हैं आपको। यानी कि जो अष्टकुलक है, इनका रिलेट है, ये रिलेट है उच्च कोटि के अधिकारी थे अष्टकुलक। उसके बाद सॉरी अष्टकुलक जो है, अष्टकुलक ये हमारे हैं ठीक ना, परमार्शदायी संस्था थे, परमार्शदायी संस्था था अष्टकुलक। उसके बाद आपको देखा जाए बी नंबर में, सॉरी नेक्स्ट देखा महामात्रा जो देखा जाए, ये आपका उच्च कोटि के अधिकारी थे और बलि साधक जो होते थे वो हमारे होते थे किसानों से कर वसूलने वाले अधिकारी तथा आपका शल्यिकक जो होते थे आपको शिल्पों एवं व्यापारों से शुल्क या चुंगी वसूलने वाले अधिकारी होते थे। यानी ऑप्शन नंबर 1 सही होगा। व्याख्या पढ़ेंगे, ये वही व्याख्या है जो अभी आप ऑप्शन द्वारा पढ़े हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। मगध के किस परम शासक ने राजरोहण के लिए अपने पिता की हत्या की एवं उसकी इसी कारण वह से उसका पुत्र द्वारा मारा भी गया? यानी अजात शत्रु थे जो अपने पिता बिंबिसार को हत्या करके अपने राजगद्दी पर बैठे थे और इनके पुत्र इनको मारकर अपने गद्दी पर बैठा था, यानी अजात शत्रु ये थे।
अजातशत्रु लगभग 493 ईसा पूर्व मगध का ऐतिहासिक, ठीक ना, मगध का एक प्रतापी सम्राट और बिंबिसार का पुत्र जिसने पिता को मारकर राज ग्रहण किया था, यानी राज को प्राप्त किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ेंगे। विश्व का पहला गणतंत्र वैशाली में किसके द्वारा स्थापित किया गया था? तो ये छिलवी द्वारा स्थापित किया गया था। व्याख्या पढ़ेंगे। 6वीं शताब्दी ईसा पूर्व की बौद्ध संरचना तथा अधिकांश इतिहासकारों के अनुसार बुद्धकालीन भारत राजनीतिक समाज के 10 गणराज्य थे तथा वजीज संघ के उनमें से एक प्रतिष्ठित गणराज्य था। गंगा के उत्तर में वर्तमान तिरहुत प्रमंडल में स्थित वजीज संघ के संभवतः 8 सदस्य थे तथा इनमें आधुनिक बिहार के मुजफ्फरपुर, चंपारण, दरभंगा एवं सारण जिले के भाग शामिल थे तथा इसकी सीमाएं नेपाल के तराई तक विस्तृत थी तथा वजीर संघ की राजधानी वैशाली थी। वजीर संघ का सबसे बड़ा प्रबल सदस्य छिलवी राजा था। इसके शासक क्षत्रिय थे तथा कौटिल्य ने छिलवी राजा का उल्लेख राजशब्दोपजीवी संघ के रूप में भी किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ेंगे। सूची 1 को सूची 2 से सुमिलित करना है, जिसमें महाजनपद दिए गए हैं और राजधानी दी गई है। तो ये हमारे ये हैं, यानी कुरु का इंद्रप्रस्थ होता है, यानी अब हम इसको मिला लेते हैं अच्छे तरह से, यानी हमारा ये कुरु है और कुरु का इंद्रप्रस्थ है और वहीं पे आपका पंचाल, यानी पंचाल का हमारा अधिछत्र है, ये पंचाल का अधिछत्र है। और वहीं पे देखा जाए तो कौशल, कौशल का क्या है, यानी कि आपका कौशल है, कौशल का साकेत है और वत्स का कौशाम्बी है, ये रहा। ठीक है, तो ये हमारे ऑप्शन नंबर बी हुए। रेखा पढ़ेंगे। पश्चिम, ठीक ना, पश्चिम यहाँ से पढ़ते हैं। कुरु आधुनिक हरियाणा तथा दिल्ली का यमुना नदी के पश्चिम वाला अंश शामिल था। पश्चिम में मतलब इसका अंश शामिल था। इसकी राजधानी आधुनिक इंद्रप्रस्थ यानी दिल्ली थी। जैन के उत्तराध्ययन सूत्र में यहाँ के इक्ष्वाकु नामक राजा का उल्लेख मिलता है तथा पंचाल पश्चिम उत्तर प्रदेश यानी पंचाल की दो शाखाएं थीं, उत्तर और दक्षिण। उत्तरी पंचाल की राजधानी अहिछत्र और तथा दक्षिणी पंचाल की राजधानी काम्पिल्य थी।
मध्य दबाव क्षेत्र यानी बदायूं, फर्रुखाबाद तथा चुलानी बहुदत्त पंचाल देश का एक महाशासक था। कौशल उत्तर प्रदेश के अयोध्या जिला तथा गोंडा और बहराइच के क्षेत्र में शामिल थे तथा इसी के प्रारंभ में राजधानी अयोध्या थी। द्वितीय राजधानी श्रावस्ती थी और तथा कौशल एक राजा संघ के पाली ग्रंथ के बारानाम सिंहो कहा जाता था। उसी से काशी को जीतकर कौशल में मिलाया गया था तथा कौशल के राजा कौशल के राजा प्रसेनजीत थे। वत्स्य उत्तर प्रदेश के प्रयागराज यानी आधुनिक प्रयागराज के आसपास के केंद्र था तथा पुराणों के अनुसार राजा निक्षुक ये यमुना नदी के तट पर अपने राजवंश की स्थापना तब की थी जब अस्तित्व नापुर राज्य का पतन हो गया था। इसकी राजधानी कौशाम्बी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा एक बौद्ध ग्रंथ के 16 महाजनपदों का उल्लेख करता है? तो वह हमारा अंगुत्तर निकाय था। व्याख्या पढ़ेंगे। अंगुत्तर निकाय में 16 महाजनपदों की सूची मिलती है तथा अंगुत्तर निकाय एक महत्वपूर्ण बौद्ध ग्रंथ है। यह सतपीटक के 5 निकायों में से चौथा निकाय है तथा अंगुत्तर में गौतम बुद्ध और उनके मुख्य शिष्य हजारों उपदेश संग्रहित है तथा अंगुत्तर निकाय का हिंदी अनुवाद भदवंत यानी आनंद कौशल्यान ने की थी तथा इसने महाबोधि सभा तथा कोलकाता द्वारा प्रकाशित भी किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। छठी शताब्दी ईसा पूर्व का मत्स्य महाजनपद स्थित है तो वो हमारा राजस्थान में है। व्याख्या पढ़ेंगे। मत्स्य महाजनपद मत्स्य 16 महाजनपदों में से एक है। इसमें राजस्थान के अलवर, भरतपुर तथा जयपुर जिले के क्षेत्र शामिल थे तथा महाभारत काल का एक प्रसिद्ध जनपद इसी स्थिति के अलवर राजपुर के परिवर्तित प्रदेशों में से मानी गई है। इसी देश में विराट का राज था तथा वहीं की राजधानी उत्पलवन नामक नगर में भी थी। विराट नगर मत्स्य देश का दूसरा प्रमुख नगर था। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ेंगे। निम्नलिखित में से किस नदी को पहले वितस्ता के नाम से जाना जाता था? तो झेलम नदी थी। व्याख्या पढ़ेंगे। वितस्ता यानी झेलम नदी का वास्तविक नाम वितस्ता था तथा कश्मीरी भाषा में इसे वयथ कहते थे। इसका उद्भव वेरीनाग नामक नामी नगर से हुआ था। झेलम नदी को ऋग्वेद में वितास्ता नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ेंगे। ईरान के खमनी वंश के किस शासक ने भारतीय भूभाग को जीतने के बाद उसे फारस का साम्राज्य का 20वां प्रांत यानी क्षत्रपी बना दिया? तो ये डेरियस थे। हमने पिछले कुछ क्वेश्चन में पढ़ा इसको। डेरियस दराय बाहू प्रथम ने किया था। ठीक है, वे क्या पढ़ेंगे। ईरान के हखमनी वंश के डेरियस यानी दराय बहादुर शासक ने भारतीय भूभाग को जीतने के बाद उसे फारस का साम्राज्य का 20वां प्रांत यानी क्षत्रपी बना दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ेंगे। नंद वंश का संस्थापक कौन था? तो ये थे हमारे घनानंद, सॉरी घनानंद बोल रहे हैं, महापद्मनंद थे। नंद वंश प्राचीन भारत का सर्वाधिक शक्तिशाली एवं महान क्षत्रिय राजवंश था, जिसे 5वीं 4थी शताब्दी ईसा पूर्व उत्तर भारत के विशाल भाग पर शासन किया तथा नंद वंश के स्थापना प्रथम चक्रवर्ती सम्राट क्षत्रिय महाजनपद ने की थी तथा भारतीय इतिहास में पहली बार एक ऐसा साम्राज्य की स्थापना हुई थी जिसकी सीमाएं गंगा के मैदानी भागों को लंघाई गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, ग्रीक और तथा यूनानी लेखकों द्वारा किसे अग्रमीज जेंड्रिम कहा गया है? तो वो घनानंद को कहा गया है। वे क्या पढ़ेंगे? घनानंद को नंदवंश का घनानंद नंदवंश का अंतिम शासक था तथा यूनानी लेखकों ने इसे अग्रमिज तथा जेंड्रमिज भी कहा है। यह सिकंदर का समकालीन था एवं इसी के शासनकाल में सिकंदर का आक्रमण भी हुआ था। तो दोस्तों ये हमारा महाजनपद काल का अंतिम प्रैक्टिस सेट था, यानी प्रैक्टिस सेट 3 नंबर संपन्न हो गया और हम कल लेकर आएंगे आपको इसके अगले वाला प्रैक्टिस सेट। तो दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो को देखें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। धन्यवाद दोस्तों।